कुशीनगर जनपद के हाटा ढांडा चीनी मिल के अंतर्गत कोटवा बावन मोर्चा मां भगवती के स्थान पर अवध शुगर मिल्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा आयोजित किसान गोष्ठी आयोजित की गई, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में पदम श्री पुरस्कार से सम्मानित डॉक्टर बक्शी राम के सम्मान श्री वृहद गोष्ठी का आयोजन किया गया। अधिशासी अध्यक्ष ए वी पी बी पी केन और गोष्ठी के अध्यक्ष छेदी सिंह द्वारा कृषि गन्ना वैज्ञानिक बक्शी राम जी को शाल उड़ाकर व माला पहनाकर स्वागत किया गया। वैज्ञानिक ने किसानों को खेती करने के नए नए तकनीक बताए, जिसमें चार सौ से अधिक किसान भाइयों ने प्रशिक्षण और आधुनिक तरीके से खेती करने के गुण बताए गए। ढांडा चीनी मिल के अधिशासी अध्यक्ष ने किसान भाइयों को संबोधित करते हुए कहा कि आज आधुनिक तरीके से पारंपरिक खेती करने से गन्ना किसानों को कम लागत में अधिक उपज प्राप्त की जा सकती है। मुख्य अतिथि पद्मश्री को सम्मानित डॉक्टर बक्शी राम ने किसान भाइयों को खेती से जुड़े महत्वपूर्ण बिंदुओं पर प्रकाश डालते हुए कहा कि सभी किसान भाइयों को खेतों में स्वस्थ गन्ने का चयन आंख से आंख दूरी एक फीट एवं लाइन की दूर तीन दशमलव पाँच साढ़े तीन फीट तक बेहतर उपज के लिए सर्वोत्तम माना जाता है। खेतों में रेड रॉट रोग के बचाव के लिए मृदा शोधन ट्राइकोडर्मा से करने तथा बीज शोधन हेक्सास्टॉप से करने का सुझाव दिया। पेड़ी और सिंचाई के बाद यूरिया का उपयोग अवश्य करना चाहिए तथा डी एस पी और एन पी के खाद का खुले में नहीं डालना चाहिए। इस दौरान गन्ना उपाध्यक्ष सुरेंद्र उपाध्याय, पंकज गोयनका, अधिशासी उपाध्यक्ष रमेश सिंह, सचिव अंकित राव बखरा, सागर राव, राम नरेश सिंह, श्रीराम सिंह, जगबली, रंजीत सिंह, मदन सिंह, राम बड़ाई सहित बड़ी संख्या में किसान कार्यक्रम में शामिल हुए। करण सिंह, ढांडा चीनी मिल अधिशासी अध्यक्ष।
समारोह का आयोजन किया गया है, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं मिल प्रबंधन का और सभी किसानों का हृदय से धन्यवाद करता हूँ इस समारोह सम्मान समारोह के लिए। और आ, मेरा ये मानना है कि ये सम्मान केवल मेरे लिए नहीं है, बल्कि ये सभी के लिए है, चाहे वो किसान हो, चाहे मिल के कर्मचारी हो, अधिकारी हो, सभी के है, क्योंकि सभी ने अपने अपने कर्तव्य का सही प्रकार से निर्वहन किया है इस प्रजाति को सफल बनाने के लिए।
खेतों में इसमें लागत ज्यादा आ रही है और उपज कम हो रही है, इसके लिए क्या कुछ बताएंगे किसानों को?
देखिए, जो लागत बढ़ रही है वो जानबूझ के बढ़ाई हुई है। आपने सुना होगा, मैंने मीटिंग में यही बताया कैसे लागत को कम किया जा सकता है और आसानी से की जा सकती है। जहाँ तक पैदावार कम होने का प्रश्न है, वो ये है कि लगातार बोया काटा बोया काटा जा रहा है, वो भी मैंने किसानों को बताया है। यदि बीज के ऊपर, सिर्फ शुद्ध बीज के इस्तेमाल के ऊपर काम करेंगे तो जो पैदावार का स्तर है उसको बनाए रखा जा सकता
सर, आप देश के विभिन्न हिस्सों में आज किसान की खेती को लेकर के जो है भ्रमण कर रहे हैं। सरकार ने आपको एक बहुत बड़ी उपलब्धि के साथ नवाजा है। आज आपको कुशीनगर और देवरिया के इन क्षेत्रों में भ्रमण करने पे कैसा लगा?
बहुत अच्छा लगता है, जहाँ भी मैं जाता हूँ किसानों से बात करता हूँ, किसानों की समस्या को देखता हूँ और कोशिश करता हूँ कैसे जो प्रैक्टिसेस अपना रहे हैं, खेती में जो प्रैक्टिस अपना रहे हैं उसको कैसे सुधार किया जाए कम से कम लागत के अंदर, और जो अननेसेसरी का ज़्यादा खर्चा कर रहे हैं उसको आ, कैसे बचा जाए उसके बारे में।
अभी ढांडा चीनी मिल के अंतर्गत गन्ना वैज्ञानिक डॉक्टर बक्शी राम जी का सम्मान समारोह किया गया है, इसके संदर्भ में क्या कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, ये हमारे क्षेत्र के किसानों की एक बहुत बड़ी आवश्यकता है कि यहाँ पे गन्ने की औसत पैदावार कम है, तो कहूँगा आधी पैदावार किसान ले रहे हैं और इसको बढ़ाने के लिए तकनीकी ज्ञान की जरूरत है। हमारे देश में सबसे वरिष्ठतम वैज्ञानिक, गन्ने की जानकारी वाले सबसे बेस्ट वैज्ञानिक डॉक्टर बक्शी राम जी आज की तारीख में हमारे देश में है। जो यहाँ पर हमारे उनके बीच में, किसान भाइयों के बीच में लाने का यही उद्देश्य है कि कैसे हमारे क्षेत्र के किसानों की पैदावार बढ़ सके। तो आज आपने जो नई नई तकनीकें बताई हैं उसको हम अपने स्टाफ के माध्यम से हर किसान तक भी पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं, ताकि किसान भाई अपनी पैदावार दुगनी कम से कम कर सकें।
सर, क्षेत्र में समय समय पे आपका भी भ्रमण रहता है, क्या किसानों को अपने द्वारा भी टिप्स दिया जाता है?
बिल्कुल, मैं हमारे मिल क्षेत्र के करीबन नब्बे प्रतिशत गांव में मैं घूम चुका हूं, वहां पे किसानों की मीटिंगें किया हूं और जो किसानों की समस्याएं हैं उनके ऊपर समाधान के लिए तो हम प्रयासरत हैं ही हैं, लेकिन इसके अलावा पैदावार बढ़ाने के लिए अलग अलग गाँव में जाके भी हम ये टिप्स देते रहते हैं, नई तकनीकों के बारे में ये जानकारी हम देते रहते हैं और हमारा पूरा प्रयास है कि अगले तीन साल में इन तकनीकों को हम हर किसान के खेत तक पहुंचा देंगे और जो औसत उपज है उसको कम से कम दोगुना करके चार सौ क्विंटल प्रति एकड़ तक लाने की हमारी योजना है।
सर, मिल के द्वारा अभी आ, बातें सुनी गई हैं कि नई तकनीकी से जो है खेती करने के लिए कोई Website लॉन्च किया जा रहा है।
Website Website नहीं कहूँगा इसको मैं, गन्ने की मशीनीकरण के लिए एक योजना तैयार करी है कि गन्ना खेती में लेबर कम करके, कम लेबर से कैसे हम किसान गन्ना पैदा कर सकता है जिससे पैदावार बढ़े और लागत कम होए।
जी जी
तो इसलिए नए नए कृषि यंत्र हम लेके आ रहे हैं, वो किसानों तक हम पहुंचा रहे हैं, जिनसे वैज्ञानिक पद्धति से खेती हो सकेगी और जिससे पैदावार बढ़ेगी और उत्पादन लागत कम होएगी। ये हमारा प्रयास है इस मशीनीकरण के प्रोजेक्ट से।
अभी आवेदन की बात हो रही थी सर, तो किस नंबर पे किसान अपना जो है सूचना प्राप्त करेगा जिससे उसको वैज्ञानिक खेती करने में मदद मिलेगी?
देखिए, अभी कुछ लिमिटेड किसानों से हमने स्टार्ट किया है, जैसे जो ए टी एस पीज हैं, जो एग्रीकल्चर टेक्निकल सर्विस प्रोवाइडर हैं और जो हमारे लीड फार्मर हैं, उन किसानों को हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ा है ताकि जो भी लेटेस्ट जानकारी होती है उनको हम उन तक पहुंचा देते हैं और किसान की भी कोई समस्या है तो व्हाट्सएप ग्रुप के।